नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। बहुत स्वागत है आपका GoodMorningIndia की खबरों में। देश की राजधानी दिल्ली में कोरोना का तांडव जारी है। हर बदलते दिन के साथ कोरोना के मामले, मौतों की संख्या में बढ़ोतरी हो रही है। ऐसे में दिल्ली का संकट गहराता दिख रहा है। इस महासंकट के बीच ही आज से राजधानी में वीकेंड कर्फ्यू की शुरुआत हो रही है, जिसका ऐलान बीते दिन मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने किया था। राजधानी में कोरोना के बढ़ते प्रकोप के बीच अहम फैसले भी लिए गए हैं। पहले से ही नाइट कर्फ्यू लागू था, लेकिन अब वीकेंड कर्फ्यू भी लगा दिया गया है। शुक्रवार रात यानी कि आज रात 10 बजे से सोमवार सुबह 6 बजे तक वीकेंड कर्फ्यू रहेगा, जिसमें घरों से बाहर निकलने की मनाही होगी, सिर्फ जरूरी सेवाएं चालू रहेंगी। वीकेंड कर्फ्यू के दौरान दिल्ली में mall, gym, swimming pool, spa और अन्य चीजें पूरी तरह से बंद रहेंगी। थिएटर सिर्फ तीस फीसदी की क्षमता से चलेंगे। रेस्तरां में बैठकर खाना बैन है, सिर्फ होम डिलीवरी की सुविधा रहेगी। इसके अलावा अंतर्राज्यीय परिवहन सेवा, मेट्रो, डीटीसी की बसें आदि चलती रहेंगी। अगर किसी को अस्पताल जाना है, वैक्सीन लगवानी है, airport, bus stand, railway station जाना है तो उन्हें छूट मिलेगी। किसी का शादी का कार्यक्रम है तो उन्हें ई पास लेने होंगे, तब इजाजत मिलेगी। अगली खबर का रुख करेंगे। उत्तर प्रदेश में कोरोना से हालात बिगड़ते जा रहे हैं। इससे जान गंवाने वालों की संख्या भी लगातार बढ़ती जा रही है। आलम यह है कि अब शमशान घाट में अंतिम संस्कार करने के लिए जगह भी नहीं मिल रही। गुरुवार को राजधानी लखनऊ के भैंसाकुंड शमशान घाट में एक बड़ा हादसा होते होते टल गया। दरअसल यहाँ एक परिवार को अपने रिश्तेदार के शव का अंतिम संस्कार करने की जगह नहीं मिली तो उन्होंने प्लास्टिक शेड के नीचे ही चिता में अग्नि दे दी। नतीजा ये हुआ कि आग की लपटों से शेड पूरी तरह से जलकर खाक हो गया। गनीमत रही कि आग फैली नहीं, वरना कोई बड़ा हादसा हो सकता था। गुरुवार को भैंसाकुंड घाट पर अंतिम संस्कार के लिए जगह ही नहीं थी। इसके बाद परिवार वालों ने अपने रिश्तेदार के शव का अंतिम संस्कार चबूतरे पर ही कर दिया। ये चबूतरा लोगों के बैठने के लिए बनाया गया था और छांव के लिए इसी प्लास्टिक शेड में ढका गया था। अंतिम संस्कार के दौरान आग की लपटें तेज हो गई तो आग ने प्लास्टिक शेड को अपनी जद में ले लिया। जानकारी के मुताबिक पूरा शेड जल जाने के बाद आग खुद ब खुद बुझ गई। अगर ये आग वहां रखी लकड़ियों में फैल जाती तो बड़ा हादसा हो सकता था। गनीमत रही कि ऐसा कुछ नहीं हुआ। देश भर में कोरोना के मामले तेजी से बढ़ रहे हैं। देश भर में कोरोना केस दो लाख का आंकड़ा पार कर चुके हैं। ऐसे में कई राज्यों का हेल्थ सिस्टम गड़बड़ा गया है। खासकर मध्य प्रदेश के इंदौर में ऑक्सीजन की कमी हो गई है। अब एक बार फिर से बॉलीवुड एक्टर सोनू सूद ने इंदौर की तरफ मदद का हाथ बढ़ाना शुरू किया है। सोनू सूद का इसको लेकर एक वीडियो भी सामने आया है। सोनू सूद ने वीडियो में कहा, मैं सभी इंदौर वासियों से कहना चाहता हूं कि आप अपना ख्याल रखें। कल मुझे पता था कि इंदौर वासियों को ऑक्सीजन की बहुत किल्लत आ रही है। मैं दस ऑक्सीजन जनरेटर इंदौर भेज रहा हूं। मैं सभी लोगों से कहना चाहता हूं कि एक दूसरे का साथ दें, जिससे हम इस महामारी से बाहर आ सकें। मुझे पूरा विश्वास है कि अगर आप हम एक दूसरे का साथ देंगे तो ये परेशानी दूर जरूर होगी। अब आगे बढ़ते हुए आखिरी खबर को रुख करेंगे और आखिरी खबर है खेल से जुड़ी। इंडियन प्रीमियर लीग यानी कि आईपीएल 14 के सातवें मुकाबले में राजस्थान रॉयल्स ने दिल्ली कैपिटल्स को तीन विकेट से हरा दिया। राजस्थान की जीत के हीरो क्रिस मॉरिस रहे। उन्होंने 18 गेंदों पर नाबाद 36 रन बनाए। मॉरिस ने आखिरी ओवर में टॉम कुरेन की गेंद पर छक्का मारकर टीम को जीत दिलाई। क्रिस मॉरिस के लिए ये पारी इस वजह से भी अहम रही क्योंकि पंजाब किंग्स के खिलाफ मैच में संजू सैमसन ने उन पर भरोसा न जताते हुए उन्हें आखिरी ओवर में स्ट्राइक नहीं दी थी। सैमसन के इस फैसले पर बहस भी छिड़ गई थी। हालांकि दिल्ली के खिलाफ तूफानी पारी खेलकर मॉरिस ने सैमसन के उस फैसले को गलत साबित कर दिया। क्रिस मॉरिस की इस ताबड़तोड़ पारी के बाद ट्वीट पर यूजर्स के रिएक्शंस भी सामने आने लगे हैं। यूजर्स ने कई तरह के मीम्स बनाए। कोई उनकी इस पारी को पैसा वसूल बता रहा है कि तो कोई कह रहा है कि मॉरिस को पूरी इज्जत मिलनी चाहिए। तो GoodMorningIndia की खबरों में फिलहाल इतना ही। आप बने रहिए News World India के साथ।